हेलो एवरीवन, आप सुन रहे हैं मिस्ट्रीज इन हिंदी और उर्दू audio books चैनल। तो आइए सुनते हैं Agatha Christie की लिखी हुई the Secret Adversary book का second chapter. Hi Tommy, hi Tuppence. दोनों यंग लड़का और लड़की ने बहुत दिनों बाद एक दूसरे को देखकर खुशी का इजहार किया। ये दोनों अचानक मिले थे डोवर स्ट्रीट की बस में। बहुत दिनों से तुम्हें देखा ही नहीं, Tommy कह रहा था। कहाँ थी तुम? चलो बस से उतर कर हम लोग कहीं साथ मिलकर कुछ खाते हैं। बस रुकी और वो दोनों डोवर स्ट्रीट पर पैदल चलने लगे। क्या ख्याल है, हमें कहाँ जाना चाहिए? Tommy ने महंगे होटल्स को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। हम लियोन्स तक आ गए हैं, अब हम यहीं बैठ जाते हैं और अपना अपना बिल खुद ही भर लेंगे, टुपेंस बोली। टुपेंस का असली नाम प्रूडेंस कॉली था और वो मिलिट्री हॉस्पिटल में नर्स रह चुकी थी। उसके घर वाले लंदन से दूर एक छोटे से गांव में रहते थे। उसका डैडी एक चर्च में एक क्लर्जी मैन था। उसके बचपन के दोस्त उसे टुपेंस पुकारते थे। और Tommy का असली नाम थॉमस बेरेसफोर्ड था। वो फौज में कैप्टन था, लेकिन ज़ख्मी होने की वजह से फ़िलहाल जॉब से निकाल दिया गया था। ओह, तो तुम्हें पता चल गया कि मैं आजकल जॉब पर नहीं हूँ? Tommy ने पूछा। हाँ, मैंने अंदाज़ा लगा लिया था, क्योंकि अगर तुम्हारे पास पैसे होते तो तुम खुद ही अच्छे होटल को सेलेक्ट करते, टुपेंस बोली। वो दोनों लियोन्स में दाखिल हो गए। कम रेट्स रहने की वजह से यहाँ बहुत ज़्यादा लोग थे। कोई टेबल भी खाली नहीं मिल रही थी। Tommy कह रहा था, पता है तुम्हें, आज मैं दो लोगों के पास से गुजरा और वो लोग Jane Finn के बारे में बात कर रहे थे। कितना अजीब नाम है ना ये। उसी लम्हे दो औरतें अपने शॉपिंग बैग्स उठाते हुए एक टेबल से खड़ी हो गईं। टुपेंस फ़ौरन खाली जगह को पकड़ने के लिए उस तरफ बढ़ गई। बैठने के बाद Tommy ने चाय और बंस का ऑर्डर दे दिया। थोड़ी देर बाद चाय पीते हुए Tommy ने पूछा, तो तुम्हारी हॉस्पिटल की जॉब कैसी चल रही है? आखिरी बार मैंने तुम्हें मिलिट्री हॉस्पिटल में देखा था। मैंने उसके बाद भी बहुत सारी जॉब्स की, लेकिन पिछले दो महीनों में मेरे पास कोई जॉब नहीं है, टुपेंस अफसोस से बोली। मेरा भी यही हाल है। मैं छः महीनों से जॉब ढूंढ रहा हूँ। ऐसा लगता है कि मिलिट्री के अलावा मैं और कोई जॉब कर ही नहीं सकता, Tommy बोला। मिलिट्री से तुम्हें क्यों निकाला गया? टुपेंस ने पूछा। मैं फ्रांस में ज़ख्मी हो गया था, फिर वापस आने के बाद मुझे निकाल दिया गया, Tommy बोला। तो तुम अमेरिका क्यों नहीं चले जाते? टुपेंस ने पूछा। वहाँ भी मुझे कोई जॉब नहीं मिलेगी, Tommy बोला। तो तुम्हारे कोई अमीर रिश्तेदार तुम्हारी हेल्प क्यों नहीं करते? टुपेंस पूछ रही थी। मेरे एक अंकल हैं जो बहुत अमीर हैं और मुझे अडॉप्ट भी करना चाहते हैं, लेकिन मुझे उनसे कोई मदद नहीं चाहिए, Tommy बोला। मेरे तो कोई अमीर रिश्तेदार भी नहीं है लंदन में, टुपेंस अफसोस से बोली, और शायद अब मुझे अपने गांव वापस जाना पड़ेगा।
तुम्हें घर जाना पसंद नहीं है? Tommy ने पूछा। मेरे डैडी अच्छे हैं, लेकिन क्लर्जीमैन रहने की वजह से वो बहुत पुराने ख़यालात के हैं। स्मोकिंग और शॉर्ट स्कर्ट्स उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है, टुप्पेंस बोली। Tommy ने उदासी से सर हिलाकर कहा, हम दोनों की एक ही प्रॉब्लम है, पैसा। और मैं दिन रात सोचती रहती हूँ कि कहाँ से मिलेगा, टुप्पेंस बोली। फिर वो आगे बोल रही थी, पैसा मिलने के तीन तरीक़े होते हैं, टुप्पेंस ने कहा। फर्स्ट, अगर कोई आपके नाम पर जायदाद छोड़ जाए तो वो हमारे साथ पॉसिबल नहीं है। दूसरा तरीक़ा है शादी, मगर मुझे कोई अमीर लड़का आज तक मिला ही नहीं। सब मेरे ही टाइप के मिलते हैं जिनके पास पैसों की कमी होती है। लेकिन Tommy, तुम तो किसी अमीर लड़की से शादी कर सकते हो ना? मेरी भी किसी अमीर लड़की से जान पहचान नहीं है, Tommy बोला। तुम रिट्ज़ होटल के बाहर ठहर कर किसी का गिरा हुआ रुमाल उठाकर दोस्ती करने के बहाने जान पहचान बढ़ा सकते हो, टुप्पेंस ने मशवरा दिया। उतना आसान नहीं है, Tommy बोला। उसके बाद भी कई बार मिलना पड़ेगा, अच्छे होटल्स में और मूवीज़ पर भी, और मेरे पास खर्च करने के लिए कुछ भी पैसे नहीं हैं। Tommy, मेरे ख्याल से हमें कोई नया तरीक़ा ढूंढना चाहिए। क्यों ना हम एक बिज़नेस पार्टनरशिप शुरू करें। हम एडवेंचरर्स होंगे और लोगों के काम करेंगे। कैसे काम? जैसा कि डायमंड नेकलेस चुराना? Tommy ने मजाक उड़ाकर पूछा। नहीं, हम कोई इलीगल काम नहीं करेंगे, टुप्पेंस बोली। तो हमारे बिजनेस का नाम क्या होगा? Young adventurers limited, क्या ये आइडिया है तुम्हारा? Tommy ने पूछा। मजाक उड़ाना बंद करो, टुप्पेंस बोली, लेकिन मुझे लगता है कि ये नाम अच्छा है। हम न्यूज़पेपर में एक एडवर्टाइज डाल देंगे। क्या तुम्हारे पास नोटबुक और पेन है? Tommy ने उसे नोटबुक और पेन दे दिया। वो ऐड लिखने लग गई। दो यंग एडवेंचरर्स जो कहीं पर भी जाने के लिए और कोई भी काम करने के लिए तैयार हैं, सिर्फ इलीगल कामों को छोड़कर। पेमेंट अच्छी होनी चाहिए। टुप्पेंस ने ऐसा ऐड बनाया था। मुझे बहुत ही अजीब लग रहा है ये सब कुछ। पता नहीं किस किस्म के काम मिलेंगे, Tommy बोला। ज़्यादा सोचने का वक्त नहीं है, टुप्पेंस बोली। ये ऐड टाइम्स न्यूज़पेपर में कल आ जाना चाहिए और उसके पाँच शिलिंग्स होंगे। मेरी तरफ से ये आधे पैसे ले लो। The Young Adventurers Limited, Tommy ने ऐड का पेपर लेकर हैरत से दोहराया। क्या ये ऐड काम करेगा, उसने सोचा। मुझे अब हॉस्टल जाना चाहिए, टुप्पेंस उठते हुए बोली। फिर हम कब मिलेंगे? Tommy ने पूछा। कल दोपहर को बस स्टैंड पर। तो फिर कल मिलते हैं, Tommy भी उठते हुए बोला। Good bye old thing, Tuppence बोली और वो दोनों बाहर निकलकर ऑपोजिट डायरेक्शंस में जाने लग गए। टुप्पेंस का हॉस्टल साउथ बेलग्रेविया में था। वो सेंट जेम्स पार्क की तरफ से गुजर रही थी कि एक आदमी ने उसे पुकारा, एक्सक्यूज़ मी, क्या आप एक मिनट के लिए बात कर सकती हैं?
टुपेंस पलटी और वो इस तरह पुकारने वाले को कुछ भला बुरा कहने वाली थी कि उसका हुलिया देखकर रुक गई। वो एक लंबा क्लीन शेव आदमी था और वो कीमती कपड़े पहने हुए था। क्या कहना है आपको? टुपेंस ने उसे घूरते हुए पूछा। वो इस तरह घूरे जाने से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया। फिर उसने कहा, दरअसल मैं आपकी उस यंग लड़के के साथ हो रही बातचीत लियोन्स में सुन रहा था। तो? टुपेंस ने पूछा। कुछ ख़ास बात नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि मैं आपके कुछ काम आ सकता हूँ, वो बोला। आप मेरा पीछा करते हुए यहाँ आए हैं? टुपेंस ने पूछा। हाँ, ऐसा ही है, उसने कहा। फिर उस आदमी ने जेब से एक कार्ड निकालकर टुपेंस की तरफ बढ़ा दिया। उस पर लिखा हुआ था, Mister Edward Whittington, Esthonia Glassware Company. अगर आप कल सुबह ग्यारह बजे इस एड्रेस पर आएंगी तो मैं आपको बताऊंगा कि मैं आप मैं आपसे क्या काम लेना चाहता हूँ, विटिंगटन ने कहा। सुबह ग्यारह बजे? टुपेंस ने पूछा। हाँ, विटिंगटन बोला। ठीक है, मैं वहाँ पहुँच जाऊँगी, टुपेंस बोली। Thank you, good evening, उसने अपनी हैट सैल्यूट की तरीके से ऊपर करते हुए कहा और वहाँ से चला गया। टुपेंस वहीं खड़े होकर उसे जाते हुए देखती रही। फिर वो एक तरीके से शाने उचकाकर अपने आप से बोली, एडवेंचर शुरू हो गया। दूसरे दिन ग्यारह बजे टुपेंस एस्थोनिया ग्लासवेयर के कंपनी के सामने खड़ी हुई थी। टुपेंस ने लिफ्ट ली और टॉप फ्लोर पर ऑफिस में दाखिल हुई। एक क्लर्क उसे मिस्टर विटिंगटन के कैबिन में पहुंचा दिया। विटिंगटन के डेस्क पर बहुत सारे पेपर्स थे और वो बहुत बिजी लग रहा था। वो सर उठाकर टुपेंस को देखकर बोला, तो आप आ गई, बैठ जाइए। टुपेंस एक चेयर पर बैठ गई। तो आपको काम चाहिए, विटिंगटन ने कुर्सी से टेक लगाकर गौर से देखते हुए कहा। मैं आपको हंड्रेड पाउंड्स की ऑफ़र दे रहा हूँ और बाकी के सारे खर्चे भी। लेकिन मुझे करना क्या होगा? टुपेंस ने पूछा। कोई ख़ास काम नहीं, सिर्फ आपको हमारी कंपनी की तरफ से एक खुशगवार ट्रिप लगाना होगा, विटिंगटन बोला। कहाँ? टुपेंस ने पूछा। पेरिस, जवाब मिला। ओ, टुपेंस ने सोचा, अगर मेरे डैडी को पता चला तो वो बेहोश ही हो जाएंगे। तो आपके लिए इससे ज़्यादा खुशी की क्या बात हो सकती है। आपको सिर्फ एक अमेरिकन लड़की बनकर वहाँ रहना है और अपने फ्रेंड से कोई कांटेक्ट नहीं रखना है। ये काम थोड़ा सीक्रेट है इसलिए, विटिंगटन बता रहा था। एक मिनट मिस्टर विटिंगटन, मुझे लगता है कि आपको कोई गलत फहमी हो गई है। मैंने अभी तक जाने के लिए हाँ नहीं कहा है, टुपेंस बोली। विटिंगटन हैरतज़दा तरीके से देखते हुए बोला, आप इतनी अच्छी ऑफ़र को ठुकरा नहीं सकती। आपको वहाँ बहुत अच्छे होटल में रखा जाएगा। एग्जैक्टली, टुपेंस बोली। आपकी ऑफ़र इतनी ज़्यादा अच्छी है कि यकीन करना मुश्किल है। आखिर आप इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमें एक ऐसी लड़की को इस ट्रिप पर भेजना है जो अच्छी खासी इंटेलिजेंट हो और ज़्यादा सवाल ना करे, विटिंगटन बोला। टुपेंस थोड़ा सा मुस्कुराई और बोली, लेकिन अभी तक आपने मिस्टर बेरेसफोर्ड के बारे में कुछ नहीं कहा। मिस्टर बेरेसफोर्ड कौन है? विटिंगटन ने हैरत से पूछा। मेरे पार्टनर, जो कल मेरे साथ होटल में थे, टुपेंस बोली। मेरे ख्याल से हमें उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, विटिंगटन बोला। तो फिर ठीक है, टुपेंस खड़े होते हुए बोली, या तो हम दोनों जाएँगे या फिर मुझे ये ऑफ़र नहीं चाहिए। एक मिनट बैठ जाइए, हम बातचीत करके इस मामले को मैनेज कर सकते हैं। आपका नाम क्या है मिस? उसने पूछा। टुपेंस ने सोचा उसे असली नाम नहीं बताना चाहिए, इसीलिए उसके दिमाग में जो पहला नाम आया उसने जल्दी से वही कहा। Jane Finn, वो बोली। और अब वो हैरत से मुँह खोलकर उसके कहे अल्फाज का इफ़ेक्ट देख रही थी। विटिंगटन का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। वो गुस्से में बस्ट होने को था। वो दांत पीसकर बोला, तो ये गेम है तुम्हारा? तुम मेरे साथ चूहे बिल्ली का गेम खेलना चाहती हो? पूरा टाइम तुम्हें मालूम था कि मैं तुम्हें Jane Finn बनाकर पेरिस भेजना चाहता हूँ। किसने बताया तुम्हें Jane Finn के बारे में? रीटा ने? उसने पूछा। टुपेंस ने सर हिलाया। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसका झूठ कब तक चल सकेगा। फिर उसने कहा, रीटा मेरे बारे में कुछ नहीं जानती। विटिंगटन उसे गुस्से से घूर रहा था। फिर बोला, कितना मालूम है तुम्हें उस सब के बारे में? ज़्यादा नहीं, टुपेंस बोली। और विटिंगटन के फेस पर परेशानी देखकर उसे काफ़ी मज़ा आ रहा था। क्या मालूम है तुम्हें और क्या चाहती हो तुम? विटिंगटन गुस्से से मेज़ पर मुक्का मारकर बोला।
अगर एडवांस में पैसे मिल गए तो मैं आगे बता सकती हूँ कि मैं क्या जानती हूँ, टुपेंस ने हवा में तीर छोड़ा।
मुझे लगता था कि तुम एक आम लड़की हो जिसे एडवेंचर करने का शौक है और थोड़ा बहुत दिमाग है, लेकिन तुम तो एक ब्लैकमेलर हो, विटिंगटन बोला। ज़िंदगी में सरप्राइजेस मिलते रहते हैं, टुपेंस ने इत्मीनान से कहा। अचानक एक क्लर्क अंदर आया और विटिंगटन के सामने एक पेपर रखते हुए बोला, आपके लिए टेलीफोन मैसेज आया है सर। विटिंगटन ने पेपर लेते हुए कहा, ठीक है ब्राउन, अब तुम जा सकते हो। क्लर्क के जाने के बाद विटिंगटन टुपेंस से बोला, अभी मैं बहुत बिज़ी हूँ, तुम कल इसी वक्त आओ और अभी के लिए ये पचास पाउंड्स रखो।
विटिंगटन ने नए बैंक नोट्स निकालकर टुपेंस के सामने रख दिए। टुपेंस ने काउंट करके हैंडबैग में रखते हुए उठकर खड़ी हो गई और बोली, गुड बाय मिस्टर विटिंगटन। विटिंगटन ने जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा।
टुपेंस तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर रही थी। उस वक्त बारह बज रहे थे। टुपेंस ने सोचा, Tommy को सरप्राइज़ देना चाहिए। उसी के साथ ही उसने टैक्सी कर ली और बस स्टॉप पर पहुँच। Tommy बस स्टैंड पर खड़ा हुआ था। टुपेंस को टैक्सी से उतरते देखकर उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। टुपेंस ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम टैक्सी के पैसे दे दोगे? मेरे पास पाँच पाउंड से कम के चेंज नहीं है। Tommy ने बहुत मुश्किल से टैक्सी का पेमेंट किया। तुम्हें टैक्सी करने की क्या ज़रूरत पड़ गई? उसने पूछा। मुझे डर था कि कहीं मैं लेट नहीं हो जाऊं, टुपेंस बोली। दिमाग ख़राब हो गया है क्या तुम्हारा? Tommy ने पूछा। मैं सच कह रही हूँ, मेरे पास पाँच पाउंड से कम के पैसे नहीं हैं, टुपेंस बोली। टैक्सी ड्राइवर और मुझे दोनों में से किसी को भी यकीन नहीं आया तुम्हारी इस बकवास पर, Tommy बोला। सच बोलने का यही प्रॉब्लम है कि कोई भी यकीन नहीं करता। चलो हम सेवॉय में लंच करते हैं, टुपेंस बोली। क्यों, रीड्स में भी कर सकते हैं, Tommy मजाक उड़ाते हुए बोला। नहीं, मेरे ख्याल से पिकाडेली ठीक रहेगा क्योंकि दूसरी टैक्सी नहीं करनी पड़ेगी, टुपेंस बोली। ये कोई नए किस्म का मजाक है क्या या तुम्हारे दिमाग के स्क्रू ढीले हो गए हैं? Tommy ने पूछा। ओ Tommy, तुम यकीन नहीं कर सकते मुझे पैसा मिला है, टुपेंस ने बैग खोलकर बताते हुए कहा। Tommy ने बैग में रखे नए बैंक के पाउंड्स देखते हुए हैरत से कहा, क्या मैं ख्वाब देख रहा हूँ? वो बोला। तुम्हें अचानक इतना सारा पैसा कहाँ से मिला? पहले हम लंच कर लेंगे, फिर मैं तुम्हें डिटेल में सब कुछ बताऊंगी, टुपेंस बोली। मुझे बहुत सारे सी फूड्स खाने हैं। लगता है सारे पैसे तुम आज ही ख़त्म कर दोगी, Tommy बोला। फिर लंच करते हुए टुपेंस ने उसे सारी कहानी सुनाई। सबसे अजीब बात यह है कि वो नाम मेरे दिमाग में अचानक आया था। मैंने उससे पहले कभी ऐसा नाम सुना ही नहीं था, टुपेंस बोली। तुम्हें याद नहीं वो नाम मैंने तुम्हें कल दोपहर को कहा था? मैंने दो लोगों को Jane Finn के बारे में बातें करते सुना था, Tommy बोला। हाँ, अब याद आ रहा है कि तुमने कहा था कि कितना अजीब नाम है ये, टुपेंस ने कहा। Tommy, वो दोनों देखने में कैसे थे? टुपेंस ने पूछा।
Tommy ने अपने दिमाग पर ज़ोर देकर कहा, एक लंबा आदमी था, क्लीन शेव, और दूसरा मुझे याद नहीं। ओह, तो उनमें से एक विटिंगटन ही था, टुप्पेंस बोली। और लोग कहते हैं अजीब इत्तेफ़ाक़ात नहीं होते। वो सब छोड़ो, अब हमें आगे क्या करना चाहिए? Tommy ने पूछा। मेरे ख़याल से हमें विटिंगटन का ताक़ुब करना चाहिए। हम कल सुबह उस कंपनी में फिर जाएँगे। मैं उससे बातचीत करूँगी। तुम बाहर ठहरकर उसके निकलने का इंतज़ार करो, टुप्पेंस ने कहा। दूसरे दिन वो दोनों इस्थोनिया ग्लासवेयर कंपनी पहुँच गए। वो दोनों थर्ड फ्लोर पर पहुँचे ही थे कि एक क्लर्क आता हुआ दिखाई दिया। उसने टुप्पेंस से कहा, क्या तुम इस्थोनिया कंपनी में जाने के लिए आई हो? हाँ, टुप्पेंस बोली। वो कंपनी कल दोपहर को ही बंद हो गई। अब वहाँ टू लेट का बोर्ड लग, भी लग गया है। Tommy और टुप्पेंस को हैरत का झटका लगा। टुप्पेंस ने अपनी हैरत पर काबू पाते हुए पूछा, क्या आपको मिस्टर विटिंगटन का एड्रेस मालूम है? नहीं, और वो लोग बहुत जल्दी में ऑफिस खाली करके चले गए, उस क्लर्क ने बताया। अब Tommy और टुप्पेंस उस बिल्डिंग से बाहर निकलकर रोड पर चल रहे थे। सब खत्म हो गया। अब हम किसी से कुछ नहीं मालूम कर सकते, टुप्पेंस अफसोस से बोली। हाँ, शायद ये एडवेंचर यहीं तक था, Tommy भी बोला। हो सकता है हम अभी भी कुछ कर सकते हैं, टुप्पेंस अचानक रुककर कुछ सोचते हुए बोली। हो सकता है कि ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है। किस चीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट? Tommy ने पूछा। हमारे एडवेंचर का, Tommy. क्या तुम्हें समझ नहीं आ रहा है कि Jane Finn का नाम आते ही विटिंगटन और उसके साथी किस तरह खौफज़दा होकर यहाँ से जगह छोड़कर भाग गए? ज़रूर ये Jane Finn का मामला कुछ बहुत बड़ा है और हमें उसके बारे में और मालूमात हासिल करना चाहिए, टुप्पेंस बहुत एक्साइटेड होकर बोल रही थी। लेकिन हम किससे मालूमात हासिल करेंगे? यहाँ तो कोई भी नहीं है, Tommy ने कहा। क्या तुम मुझे वो नोटबुक और पेन दे सकते हो? टुप्पेंस ने पूछा। अब तुम क्या करने वाली हो? Tommy ने नोटबुक और पेन देते हुए पूछा। पुराने एडवर्टाइज को कैंसिल करके नया डालने वाली हूँ, टुप्पेंस नोटबुक में लिखते हुए बोली। ये लो, उसने Tommy की तरफ एक पेपर बढ़ाया। Tommy ने पेपर को लेकर ज़ोर से पढ़ा, वांटेड, कोई भी इंफॉर्मेशन Jane Finn के बारे में कांटेक्ट कीजिए Young Adventurers Ltd को।
क्या Young Adventurers Jane Finn की इंफॉर्मेशन हासिल कर पाएंगे इस एडवर्टाइज से? जानने के लिए सुनते रहिए the Secret Adversary सिर्फ मिस्ट्रीज इन हिंदी और उर्दू audio books channel पर। इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।